नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir के चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है। BPSC शिक्षक भर्ती TGT plus PGT history practice set six में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला प्रैक्टिस सेट देखना चाहते हैं तो उसका प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है BPSC Exam, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूं, तो वहां से भी डायरेक्टली आप लोग जाकर देख सकते हैं पिछला प्रैक्टिस सेट। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। और आज जो चैप्टर है मौर्य साम्राज्य से है। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, चंद्रगुप्त मौर्य की तिथि की जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? चंद्रगुप्त मौर्य की तिथि की जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? यहाँ पर दिया है यूनानी स्रोत, जैन साहित्य, इंडिका, बौद्ध साहित्य। तो यहाँ पर दिया है कि तिथि की जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है, तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका ए, यूनानी स्रोत से। यानी चंद्रगुप्त मौर्य की तिथि की जो जानकारी है कहाँ से प्राप्त होती है? यूनानी स्रोत से। तो ए इसमें आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दो है, चंद्रगुप्त मौर्य अपने अंतिम समय किस धर्म का अनुयायी हो गया था? चंद्रगुप्त मौर्य जो है अपने अंतिम समय किस धर्म का अनुयायी हो गया था? शैव, जैन, वैष्णव या बौद्ध? तो चंद्रगुप्त मौर्य अंतिम समय जो है ये जैन धर्म का अनुयायी हो गया था। बीस में सही हो जाएगा। और जैन धर्म का अनुयायी हुआ था ये, और अपना अंतिम समय जानकर ये जो है श्रवणबेलगोला चला गया था। श्रवणबेलगोला ये कर्नाटक में पड़ता है, ये स्थान है, और यहीं पर जो है इसका प्राण त्यागा था। जैन धर्म की संलेखना विधि है जो इसमें बिना खाए पिए यानी सब कुछ छोड़ दिया जाता है भोजन उसमें, और उसी को संलेखना विधि कहा जाता है। तो संलेखना विधि द्वारा अपना प्राण त्याग किया था चंद्रगुप्त मौर्य ने, जो जैन धर्म का एक मोक्ष प्राप्ति का अंग है संलेखना। कहाँ पर अगर पूछेगा तो श्रवणबेलगोला कर्नाटक में है ये। क्वेश्चन नंबर तीन है, मौर्य वंश का अंत किसने किया? मौर्य वंश का अंत किसने किया? शुंग, सातवाहन, कुषाण या गुप्त? तो मौर्य वंश का अंत किसने किया? तो इसमें आपका जो राइट आंसर होगा वह है आपका ए, शुंग ने। तो मौर्य वंश का अंतिम शासक था बृहद्रथ और उसका सेनानायक था पुष्यमित्र शुंग। उसने जो है पुष्यमित्र शुंग ने बृहद्रथ की हत्या करके एक नया वंश बनाया था जिसका नाम था शुंग वंश। तो मौर्य वंश का अंत किसने किया? तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका ए, शुंग वंश। क्वेश्चन नंबर चार है, श्रीलंका में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले महेंद्र ने किसके बौद्ध ग्रंथों का अध्ययन किया था? तो श्रीलंका में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले महेंद्र ने किसके बौद्ध ग्रंथों का अध्ययन किया था? महाकश्यप का, मिलिंद का या महेंद्र का या मोगलीपुत्र तिष्य का? तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका डी, मोगलीपुत्र तिष्य का। तो श्रीलंका में बौद्ध धर्म धर्म का प्रचार करने के लिए महेंद्र, ये जो है अशोक का पुत्र था, ये अशोक का पुत्र था महेंद्र, इसको श्रीलंका भेजा गया था धर्म प्रचार करने के लिए। और ये अध्ययन किया था किसका ग्रंथ, बौद्ध ग्रंथ, तो मोगलीपुत्र तिष्य का। तो डी इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच है, सिंध से पाटलिपुत्र तक जाने वाले मार्ग का उल्लेख किया गया है। सिंध से पाटलिपुत्र तक जाने वाले मार्ग का उल्लेख किया गया, सिकंदर, मेगस्थनीज, फाह्यान या कौटिल्य। तो सिंध से पाटलिपुत्र तक जाने वाले मार्ग का उल्लेख किया गया है, तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका बी, मेगस्थनीज। क्वेश्चन नंबर छह है, धर्म महामात्र कौन थे? धर्म महामात्र कौन थे? अधिकारी थे, जैन मुनि थे, बौद्ध भिक्षु थे या पुरोहित थे? तो धैन महा धर्म महामात्र कौन थे? तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका ए, अधिकारी थे। क्वेश्चन नंबर सात पर आते हैं। सातवां नंबर देखिएगा, अपने ऊपर आश्रित बच्चों एवं पत्नी की समुचित व्यवस्था किए बिना बौद्ध भिक्षु बनने वालों के लिए किसने दंड का प्रावधान किया था? कौटिल्य, अशोक, मनु या पुष्यमित्र शुंग। इसमें आंसर हो जाएगा आपका बी, अशोक ने। क्वेश्चन नंबर आठ है, पत्थर को चमकाने की कला ऐसी पूर्णता तक पहुंच चुकी थी कि इसके लिए आधुनिक क्षमता से परे लुप्त कला हो जाने की बात कही जाती है। मौर्य काल, पल्लव, गुप्त या राष्ट्रकूट के समय। इसका आंसर हो जाएगा इसमें ए, मौर्य काल के समय।
क्वेश्चन नंबर नौ है, किस ग्रंथ से पता चलता है कि अशोक कश्मीर का संस्थापक है? कौन सा ग्रंथ है जिससे पता चलता है कि अशोक जो है कश्मीर का संस्थापक था? दिव्यावदान, महावंश, दीपवंश या राज तरंगणी। इसमें आंसर हो जाएगा आपका डी, राज तरंगणी। कल्हड़ का ये है राज तरंगणी। क्वेश्चन नंबर दस पर आते हैं, श्रवणबेलगोला स्थित है तमिलनाडु, गुजरात, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। अभी आपको ऊपर बताए थे श्रवणबेलगोला, जहां पर जो है चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना अंतिम समय बिताया था, संलेखना विधि से प्राण भी त्याग किया था वहां पर। तो किस राज्य में है? तो ये आपका आंसर हो जाएगा सी, कर्नाटक। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, पोतवा अध्यक्ष का कार्य किसका निरीक्षण करना था? पोतवा अध्यक्ष का कार्य किसका निरीक्षण करना था? नौका, राजकीय रंधनशाला या सिक्कों का ढालना या माप तौल। तो पोतवा अध्यक्ष का कार्य निरीक्षण करना था किसका? माप तौल का। डी इसमें आपका सही हो जाएगा, माप तौल। क्वेश्चन नंबर बारह है, किसके अनुसार मौर्यों के शासनकाल में जहाज रानी पर राज्य का एकाधिकार था? किसके अनुसार मौर्यों के शासनकाल में जहाज रानी पर राज्य का एकाधिकार था? कौटिल्य, टालमी, एरियन या प्लिनी। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, कौटिल्य। क्वेश्चन नंबर तेरह है, अशोक ने किस अभिलेख में कहा था सभी मनुष्य मेरी संतान है? पांचवा शिलालेख, छठा स्तंभ लेख, प्रथम पृथक शिलालेख या द्वितीय पृथक शिलालेख। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वह है सी, प्रथम पृथक शिलालेख में। क्वेश्चन नंबर चौदह पर आते हैं। चौदह नंबर देखिएगा, कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार सिक्के ढालने का कार्य किसका था? लोहाध्यक्ष, लक्षणाध्यक्ष, रूपदर्शक या स्वर्णाध्यक्ष। इसमें आंसर हो जाएगा आपका बी, लक्षणाध्यक्ष। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, गुप्तचर व्यवस्था का प्रथम विस्तृत वर्णन किया है। गुप्त गुप्तचर व्यवस्था का प्रथम विस्तृत वर्णन किया गया है किसमें? अर्थशास्त्र में या कामंदकीय नीतिसार में या मुद्रा राक्षस या नीति वाक्यात्यम में। इसमें आंसर हो जाएगा आपका ए, अर्थशास्त्र में।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, किसने सर्वप्रथम सौराष्ट्र में सुदर्शन झील का निर्माण करवाया? चंद्रगुप्त मौर्य, रुद्रदामन, कुमारगुप्त, स्कंदगुप्त। तो सुदर्शन झील का निर्माण करवाया गया था चंद्रगुप्त मौर्य के कार्यकाल में, चंद्रगुप्त मौर्य ने। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, किस स्थान पर अशोक ने भूमि कर घटाकर एक बटा आठ भाग कर दिया था? बोधगया में, पाटलिपुत्र, सारनाथ, लुम्बनी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी है यहाँ पर लुम्बनी। तो अशोक जो है लुम्बनी में भूमि कर एक बटा आठ भाग कर दिया था, क्योंकि लुम्बनी जो है गौतम बुद्ध का जन्म स्थान है और अशोक बौद्ध धर्म अपनाने के बाद ये कार्य किया था। क्वेश्चन नंबर अठारह है, अशोक का समकालीन अंत्योक कहाँ का राजा था? अशोक का समकालीन अंत्योक कहाँ का राजा था? मेसिडोनिया, कोरिंथ, मिस्र या सीरिया? इसमें आंसर हो जाएगा डी, सीरिया का। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कौटिल्य ने किसको सेना में भर्ती होने की छूट दी थी? कौटिल्य ने किसको सेना में भर्ती होने की छूट दी थी? केवल क्षत्रिय या ब्राह्मण क्षत्रिय या ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र या ब्राह्मण क्षत्रिय शूद्र? इसमें आंसर हो जाएगा आपका डी ऑप्शन इसमें सही होगा, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र। क्वेश्चन नंबर बीस है, अपने अभिलेख के किस वर्ष अशोक ने कलिंग विजय प्राप्त की थी? चौथे वर्ष, आठवें वर्ष, दसवें वर्ष या बीसवें वर्ष? इसका आंसर हो जाएगा इसमें बी, आठवें वर्ष। आठवें वर्ष आपका आएगा दो सौ इकसठ ईसा पूर्व, याद रखिएगा दो सौ इकसठ ईसा पूर्व। राज्याभिषेक पूछेगा तो दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में इसका राज्याभिषेक हुआ था अशोक का। तो किस वर्ष ये पूछा है अपने अभिलेख के किस वर्ष, तो आठवें वर्ष दो सौ इकसठ ईसा पूर्व कलिंग विजय। तो बीसवां का जो राइट आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस पर आते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य का समकालीन सौराष्ट्र का प्रांतीय शासक था बिंदुसार, पुष्यगुप्त, तुषास्फ या राधा गुप्त। इसमें आंसर हो जाएगा आपका बी, पुष्यगुप्त। क्वेश्चन नंबर बाईस है, विष्टि का तात्पर्य है शिल्पियों पर लगाया गया कर या व्यापारियों पर लगाया गया कर या जबरदस्ती बिना भुगतान कर कराई गई मजदूरी या जबरदस्ती और बिना भुगतान के कराई गई मजदूरी। तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका डी वाला ऑप्शन है, जबरदस्ती और बिना भुगतान के कराई गई मजदूरी।
क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्न में से किसने भारत में रोम के सिक्कों के प्रवाह पर गहरा दुख व्यक्त किया है? स्ट्रेबो, प्लिनी, टालमी या एरियन? इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी, प्लिनी ने। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, निम्न में से कौन सी लिपियां अशोक के अभिलेखों में प्रयुक्त हुई है? ब्राह्मणी, खरोष्टी, अरमाइक ग्रीक या खरोष्टी ग्रीक शारदा ब्राह्मणी या देवनागरी आर्मेक ब्राह्मणी खरोष्टी या ब्राह्मणी खरोष्टी ग्रीक देवनागरी। इसमें आंसर हो जाएगा आपका ये ब्राह्मणी, खरोष्टी, आर्मेक और ग्रीक। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार दीवानी कचहरी को कहा जाता था। कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार दीवानी कचहरी को कहा जाता था, क्या कहा जाता था? प्रदेष्टा, धर्मस्थीय, कंटक शोधन या दंडाधिकारी। दीवानी कचहरी को कहा जाता था धर्म अस्थीय, बी सही होगा इसमें। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।